मिस्टिस क्रिकेट एकेडमी व क्रिकेट क्लब ऑफ गोंदिया द्वारा संयुक्त तत्वाधान से विदर्भ में महिलाओं के लिए प्रथमतः आयोजित स्वर्गीय श्रीमती तरुणा जसानी विमेंस टी ट्वेंटी दिनांक 19 जनवरी 26 जनवरी आठ टीमों की विदर्भ की पहली इंटर क्रिकेट एकेडमी महिला टूर्नामेंट आयोजित किया गया। साकेत पब्लिक स्कूल ग्राउंड में संपन्न हुई, जिसके फाइनल के रोमांचक मैच में नागपुर क्रिकेट एकेडमी ने मैच की आखिरी गेंद पाँच रनों की आवश्यक थी में छक्का मारकर रॉकेट इंटरनेशनल करीम स्पोर्ट्स को हराया और टूर्नामेंट को अपने नाम किया। टूर्नामेंट के फाइनल में टॉस जीतकर रॉकेट इंटरनेशनल करीम स्पोर्ट्स ने पहले बल्लेबाजी करते हुए निर्धारित 20 ओवरों में 144 रन तीन विकेट खोकर बनाए, जिसमें सेजल से इकसठ और मिताली ने 32 रन बनाए। वहीं 145 रनों के लक्ष्य का पीछा करने उत्तरी नागपुर क्रिकेट एकेडमी की टीम ने आखिरी गेंद में पाँच रन की आवश्यकता थी, जिससे ओजस्विनी ने छक्का मारकर मैच को जिताया। आयोजक पुष्पक सजानी तथा चेयरमैन अजय गैर ने प्रथम पुरस्कार अंजना जादौन उज्जैन द्वारा पंद्रह हजार पाँच सौ पचपन, द्वितीय पुरस्कार सात हजार सात सौ सतहत्तर तथा रनिंग शील्ड प्रदान किया। सेमीफाइनल में विजेताओं को पूर्व विधायक गोपाल अग्रवाल के हस्ते पुरस्कार प्रदान किया गया। इस अवसर पर पूर्व नगर परिषद अध्यक्ष अशोक इंगले, पुष्पक सजानी, अजय और झलक सिंह बिसेन, प्रकाश जासानी, ईशा गौतम, स्मिता कथे, सुधा जैन, नरसिंह गहरवार, रवि रहांगाडले, नरेंद्र नागदा, उपेंद्र थापा, जोगी खंडेलवाल, तुषार सावंत आदि प्रमुखता से उपस्थित थे। Man of the match, best bowler, best allrounder सभी को विजेता टीमों को अतिथियों ने पुरस्कार प्रदान किया तथा उनके खेल की प्रशंसा की।
अभी मेरे व्हाट्सएप पर निगेटिव रिपोर्ट आई और इसलिए इसलिए मैं बताना चाहता हूं कि पूरा देश ही आज corona से मुक्त है। ये सब मोदी जी की मेहरबानी है। मोदी जी ने जो वैक्सीन लाकर कमाल किया, वो न केवल हिंदुस्तान के लोगों को बल्कि पूरे विश्व के अनेक देशों को आज मोदी की वैक्सीन की जरूरत पड़ रही है। और इसलिए आज हम लोग विकास की ओर जा रहे हैं, लेकिन ये विकास बच्चों के विकास के बिना, बच्चों के क्रीड़ा क्षेत्र के अंदर उनकी क्षमता को बढ़ाने के बिना हमारा ये विकास अधूरा है। और इसलिए इस सब के अंदर गोंदिया के बच्चों की भी उतनी साझेदारी होनी चाहिए। और इसलिए मुझे बताया जा रहा था अभी कि बच्चों के लिए किट नहीं होते, बच्चों के पैरों में जूते नहीं होते, ये अधिकांश बच्चे अपना ही किट लेकर आते हैं। ये सारी व्यवस्था को जरूर हमारे क्रीड़ा विभाग में जहां पर लाखों करोड़ों रुपया खर्च करने को दिए जाते हैं, ये छोटी-छोटी व्यवस्थाएं भी खड़ी होना चाहिए। इस बात की आवाज़ भी हम जरूर उठाकर इस सारी व्यवस्था को अच्छा करने का प्रयत्न करेंगे।
INBCN news के लिए सतीश पारदी की रिपोर्ट।